हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों बात है छब्बीस दस दो हज़ार बाईस की सुबह छः बज के चौबीस मिनट की, जहाँ पे धनबाद डिवीज़न के अंदर आने वाले एक रेलवे स्टेशन गुरपा नाम के रेलवे स्टेशन पे तिरपन कोच लोडेड मालगाड़ी जो है बेपटरी हो जाती है। और ये जो मालगाड़ी दोस्तों, ये हज़ारीबाग से एनटीपीसी दादरी के लिए कोयला लेकर के जा रही थी। हादसे के कारण जो आपका हावड़ा गया रूट है वो पूरी तरीके से ठप पड़ गया है। और आपको पता है ये छठ पूजा का टाइम है, इस टाइम लोग जो बिहार की साइड है वो बहुत ज़्यादा आवागमन लोगों का लगा रहता है, तो ऐसे टाइम पे ये एक्सीडेंट होना काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम जो है कर सकता है खड़ी। खैर दोस्तों, पहले मैं आपको जो है बताता हूँ कि ये पूरा एक्सीडेंट क्यों हुआ और मतलब एग्जैक्टली इसके पीछे क्या सीक्वेंस ऑफ इवेंट रहे होंगे, उसके ऊपर चर्चा करते हैं। तो दोस्तों आप लोग अपनी स्क्रीन पे अभी एक मैप देख पा रहे हैं। इस मैप में मैं आपको जो है दोस्तों कोडरमा जंक्शन के बारे में दिखा रहा हूँ। दोस्तों कोडरमा जंक्शन से होता क्या है, दो बज के पचपन मिनट पे सुबह के एक मालगाड़ी जो है निकलती है, ठीक है, और इसको आगे गुजहांडी नाम के स्टेशन पे, मतलब कुछ किलोमीटर आगे चल के गुजहांडी नाम के स्टेशन पे चार बज के बाईस मिनट पे लूप कर दिया जाता है, लूप लाइन पे खड़ा कर दिया जाता है। क्यों कर दिया जाता है? क्योंकि यहाँ पे मेल ब्लॉक लगा हुआ होता है। अब ये मेल ब्लॉक क्या होता है, देखो आपको पता है कि जब ये जो पूरी लाइन है, मतलब कि अब दोस्तों ये जो पूरी लाइन है ना, मतलब ये जो पूरा सेक्शन है कोडरमा वाला, इस पे मैं अभी मैंने एरो बनाए हैं, ये दोस्तों आपका हावड़ा गया मेन रूट है, मेन लाइन का सेक्शन है। यहाँ पे बहुत सारी राजधानियाँ वगैरह जो है क्रॉस होती हैं सुबह के वक्त में। तो एक ब्लॉक लगा दिया जाता है जिसके अंदर मालगाड़ियों को लूप कर दिया जाता है ताकि इन ट्रेनों को जो है निकाला जा सके। अब दोस्तों पाँच पचपन पे ये ट्रेन जो है डिपार्चर लेती है गुजहांडी नाम के स्टेशन से। आगे जाके लाल ब्लॉक हॉल्ट को जो है ये क्रॉस कर रही होती है, इस स्टेशन को, इस स्टेशन को ये क्रॉस कर रही होती है। अब होता क्या है कि इस स्टेशन के जस्ट आगे, मतलब इस स्टेशन के आगे जैसी गाड़ी बढ़ेगी तो घाट सेक्शन स्टार्ट हो जाता है। और घाट सेक्शन में जाने से पहले हर लोको पायलट को अपनी ब्रेक्स को चेक करना होता है कि भाई उसकी गाड़ी के ब्रेक चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं। तो इस ट्रेन में भी यही किया जाता है, इस मालगाड़ी में भी गार्ड से कॉन्टैक्ट करके ब्रेक को जो है चेक किया जाता है, ब्रेक ठीक है या नहीं, और पाया जाता है कि ब्रेक जो है फेल हैं गाड़ी के, ब्रेक काम नहीं कर रहे होते हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा जी इस घाट सेक्शन में है क्या कि अगर आप टूवर्ड्स गुरपा की साइड जाओगे, जो ये स्टेशन है यहाँ पे सारी घटना हुई है, इसकी तरफ को अगर आप जाओगे तो जो ढलान आती है और ट्रेन जो है स्पीड में होती है। अब BRAKE FAIL नहीं कर रहे हैं, इस कारण से ये जो सेक्शन में ट्रेन जो है रोल बैक करना स्टार्ट कर देती है, मतलब कि रोल बैक नहीं, तेज़ भागना स्टार्ट कर देती है, काफ़ी तेज़ स्पीड जो है हो जाती है। और इस ट्रेन के जो ड्राइवर थे और जो गार्ड थे, मतलब जो ट्रेन मैनेजर थे और लोको पायलट थे, उन लोगों ने कंट्रोल को भी, मतलब जो कंट्रोल रूम होता है उसको भी इसके बारे में जानकारी देते हैं। तो ये लोग क्या करते हैं, अब ये जो बीच के छोटे छोटे स्टेशन है ना, जैसे दिलवा है, नाथगंज है, यदुराम ब्लॉक है, ये बड़े छोटे छोटे स्टेशन है, यहाँ पे लूप लाइन वगैरह ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। तो गुरपा नाम के स्टेशन पे ये लोग क्या डिसाइड करते हैं कि हम इस ट्रेन को यहाँ पे ना, इस यहाँ पे लूप कर देते हैं एक तो गाड़ी को, और सैंड हम पे डाल देते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए कर देते हैं ताकि आ, ये आगे जाने, आगे जो और मेल एक्सप्रेस गाड़ियाँ चल रही है ना, उसमें जाके ना टकरा जाए, उसमें दिक्कत न दे जाए। तो मैं आपको जो है एक मिनट के लिए किसी नॉर्मल स्टेशन का मैं अब जो है यहाँ पे आपको ग्राफ दिखा रहा हूँ, ठीक है, सैंड हम्प वगैरह समझाने के लिए थोड़ा सा, क्योंकि, क्योंकि गुरबा अलग टाइप का हो सकता है थोड़ा सा। तो ये मेन लाइन है, यहाँ पे मालगाड़ी जो है रिसीव करी जाती है और उसको जो है लूप लाइन पे डाल करके यहाँ पे सैंड हम्प पे डाल दिया जाता है। अब ऐसा वो करते तो हैं, लेकिन उससे पहले ट्रेन पटरी से उतर जाती है। और जैसा कि आपने वो वायरल वीडियो के अंदर देखा कि एक डब्ल्यू जी नाइन लोकोमोटिव के पीछे एक डब्बा लगा होता है जो कि वो लूप लाइन से होकर के जा रहा होता है स्पीड में, बाकी कुछ भी नहीं जा रहा होता है। बाकी जो है सामान पूरा जो है पटरी वो पहले ही, मतलब कि जहाँ वो फर्स्ट टाइम पटरी चेंज मारी होगी उसने, वहीं पे जो है सब कुछ उतर जाता है और तितर बितर हो जाता है। इस कारण ओ एच ई वगैरह भी टूट जाती है, ठीक है। तो इस पूरे एक्सीडेंट में बहुत सारी गाड़ियों को जो है डाइवर्ट कर दिया गया है या कुछ को शॉर्ट टर्मिनेट कर दिया गया है नेताजी सुभाष गोमो पे ही। तो आप लोग सबसे पहले ये भी चेक करिएगा कि आपकी ट्रेन डाइवर्ट तो नहीं है। और अभी तक प्राइमा फेसा इन्फॉर्मेशन से यही चीज़ जो है अवेलेबल है कि BRAKE FAIL होने के कारण जो है पूरा सिलसिला हुआ है, ठीक है। तो फिलहाल इस video में इतना रखते हैं, कुछ और मिलता है तो ज़रूर आपके साथ शेयर करता हूँ। इस video में इतना ही।